हाँ जी बेटा, क्या हाल है जी आप सबका? होपफुली आप सब बढ़िया होंगे। तो आज बेटा जी CA INTER COST AND MANAGEMENT ACCOUNTING JULY 2021 का जो पेपर हुआ है उधर रिव्यू एंड एनालिसिस करने जा रहे हैं। कुछ बातें जो video शुरू करने से पहले बता रहा हूँ। <clears throat> यार एक ना इसको पूरा सुना करो, खासतौर पे जो प्रिपेयर कर रहे हैं, ये तुम्हारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होएगा। तुम्हें दिख जाएगा पेपर कैसा आता है। खासतौर पे कुछ लोग जो थोड़ा स्पीड नहीं बना पाते हैं, स्लो हैं, तो उनको एक अंदाज़ा हो जाएगा कि भाई हमें अपने आप को मोटिवेट करना है, स्पीड बढ़ानी है अपनी, स्पीड बढ़ानी है अपनी, क्योंकि पेपर बड़ा स्प्लिट करके डाला गया इस बार। मतलब वैसे तो हर बार ही पार्ट्स होते हैं, पर पाँच-पाँच नंबर के भी काफ़ी पार्ट्स उसमें जा रहे थे। ठीक है जी, तो नो डाउट एक अच्छी स्पीड तो आपको चाहिए पेपर को कंप्लीट करने के लिए। अब जी इसको अकाउंट्स के पेपर के साथ कंपेयर करें कि जो आपका पहला रिव्यू हमने किया, सर अकाउंट्स वाला पेपर बहुत ज़्यादा फ्लैट था, सारे क्वेश्चन देखे हुए थे, <clears throat> बस वो थोड़े बड़े करके डाल दिए थे बीस-बीस नंबर के, तो वो एक संभालने वाली बात थी। यहाँ पे मैं एक दो क्वेश्चन आपको दिखाऊंगा कि जहाँ पॉइंट हल्के से नए हैं तो वहाँ लोग इधर उधर भी हुए होंगे, उसकी हम डिस्कशन भी करेंगे। आइए सर शुरू करें इस चीज़ को। तो पहले तो स्टार्टिंग पे आ जाओ सर। पहला क्वेश्चन जी कंपलसरी क्वेश्चन, ते वहाँ पहुँचने की कोशिश है, तो देखते हैं जी क्या क्या उसमें आया और पॉइंट्स भी डिस्कस करेंगे जितना किस टाइम में हो सके। सर पहला क्वेश्चन आया जी एबीसी एनालिसिस का, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग नहीं, ABC analysis. ABC analysis material classify करने की एक टेक्निक होती है 70-20-10 वाली, जिसमें हम गाड़ी का एग्जाम्पल लेके भी करते हैं। Category A 70% in terms of value, in terms of number of item 10%। पर याद रखना मॉड्यूल में एक क्वेश्चन है जिसमें इंस्टीट्यूट अपने हिसाब से कुछ कैटेगरीज बना लेता है, याद है? तो वो हमें कई बार हम कहते भी हैं कि यार या तो ये क्वेश्चन में लिख के करो तो बात बनेगी। आज बात बन गई। क्वेश्चन आया जिसके अंदर यूनिट और यूनिट कॉस्ट दी हुई है, तो ये मल्टीप्लाई करके टोटल कॉस्ट सबने निकाल ली, ठीक है। अब टोटल कॉस्ट में परसेंटेज निकालनी भी सबको आती होती है। लेंथी क्वेश्चन कर रखे हैं बेटा, ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी किए हुए जिसमें पंद्रह पंद्रह आइटम होती थी। अब कहता है एम एम लिमिटेड ने अडॉप्ट की है पॉलिसी क्लासीफाई करने की कि जो 15% और above of the total inventory cost है वो कैटेगरी ए है। मतलब जिसके पास 15% और अबव ऑफ द कॉस्ट है वो कैटेगरी ए है, बात ही खत्म जी। जहां जहां 15 और मोर परसेंटेज दिख जाएगी टोटल में उसे कैटेगरी ए लिखी जाना। फिर कहता है आइटम कॉन्स्टिट्यूटिंग 6% या उससे भी कम वो सी है, तो बची हुई आप ही क्या रह जाएगी बी। तो बहुत आसान क्वेश्चन था, बट ये 70-20-10 रूल नहीं लगाना है यहाँ पे क्लासीफाई करने के लिए, अपने आप से इस परसेंटेज को फॉलो करना है, ठीक है। ये नहीं कि आप हाईएस्ट वैल्यूज वाले को ऐड करके 70 बनाने लग गए, नहीं नहीं, वैसा नहीं करना है, ठीक है। तो rank the item on the basis of the percentage of total inventory cost.
Then classify them into ABC. Rank करने के लिए कह रहा है तो जिसकी परसेंटेज सबसे ज़्यादा आएगी उसे रैंक वन कर देना, फिर उससे कम टू, ऐसे। तो पाँच नंबर के लिए था, लिखने वाली मेहनत थी, ठीक है, टाइम लगेगा हल्का सा। आइटम्स अगर आप देखते हैं तो यहाँ आपके पास जी छः आइटम्स हैं टोटल, कैलकुलेशंस हैं, रैंकिंग भी दिखानी है, प्रेजेंटेशन भी अच्छी रखनी है। टाइम कंज्यूमिंग होते हैं पेपर बेटा, इसलिए मैं कहता हूँ टेस्ट दिया करो, स्पीड रखा करो अपनी टेस्ट में, स्टॉप वॉच रख के घर पे भी आदत डालो, ठीक है। आजो सर, अगला क्वेश्चन भी फाइव मार्क्स का है, ओवरहेड की खुशबू इसमें आ रही है। S N S trading company has three main department, मतलब प्रोडक्शन, दो सर्विस डिपार्टमेंट। अब सर ये आप देख सकते हैं कि प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन तो इनका बना हुआ है, फिर ये एरिया और नंबर ऑफ एम्प्लॉय सबका ही बताया हुआ है। Cost of the maintenance department and personnel department इस बेसिस पे एलोकेट होनी है, बेसिस भी खुद ही बता दिए। सर देखिए अब हमारे पास पर्सोनल के लिए तो वैसे भी नंबर ऑफ एम्प्लॉय होता है, अब मेंटेनेंस का फिर अगर ये ना बताता तो एरिया की तरफ जाना पड़ना था, नहीं तो मेंटेनेंस के और भी बेस होते हैं, पर इसने बता दिया, कहना मेरे को कोई फसाद नहीं चाहिए, मैं बता रहा हूँ। अब सर कौन सा मेथड लगवाना है आपने? कहता prepare a statement showing the distribution of expenses of service department to main department using step ladder method. Sir step method पे आ गया। सर देखने को ना कई लोगों को इसमें रेसिप्रोकल का वो लग जाएगा। रेसिप्रोकल कैसे लग जाएगा बताता हूँ। जैसे पर्सोनल में बंदा देखेगा कि भाई ये पर्सोनल को ऐसे बांट दो, ये चार इसके हो गए, पर्सोनल ऐसे बांट दो, और जो मेंटेनेंस बांटना है तो ये चार इसके हो गए, ठीक है ना, ये पर्सोनल वाला एक्सक्लूड और ये, ठीक है, ऐसे ऐसे तो ये क्वेश्चन फिर आपको रेसिप्रोकल का लग जाएगा सर, बट ये रेसिप्रोकल नहीं है, स्टेप लैडर है। तीन मेथड मेनली हम करते हैं, फिर हिट एंड ट्रायल भी करवाया जाता है मॉड्यूल में से कि भाई <clears throat> एक तो होता है डायरेक्ट मेथड जिसमें सर्विस सीधा ही प्रोडक्शन में आता है, सर्विस टू सर्विस कुछ होता ही नहीं। दूसरा होता है आपका ये स्टेप जिसमें जो सबसे बड़ा सर्विस प्रोवाइडर है वो पहले बटेगा, वो सब में जाएगा, फिर उसके बाद दूसरा जो आएगा उसका एक बेस कम हो जाएगा। मतलब कि जिसमें पर्सोनल का नंबर पहले आया तो ਉਹਦੇ चार हिस्से होंगे। मैं ये नहीं कह रहा था नंबर पहले आएगा, मैं क्या अगर पहले आया तो, और जब मेंटेनेंस का नंबर बाद में आया तो ਉਹਦੇ तीन हिस्से होंगे, और अगर मेंटेनेंस का पहले आ गया तो ਉਹਦੇ चार और पर्सोनल के तीन। सर पर सर इसमें तो अब दोनों बराबर बेस दे रखे हैं, अगर हम पर्सोनल भी देखें वो चार जगह डिवाइड हो रहा है, मेंटेनेंस भी चार जगह। सर दो दो मेथड सिखाए हुए हैं आपको। टाई ब्रेकर जिसको नालायक पार्टियाँ सुपर ओवर कहती होती थी कि अब बेस सेम हो गया, अब सुपर ओवर होगा, आ जाओ भाई सुपर ओवर के लिए तैयार हो जाओ, तो सुपर ओवर होना था यहाँ पे। परसेंटेज वाला मेथड ज्यादा प्रेफर करना चाहिए था स्टूडेंट को। Percentage of service rendered by, percentage of service rendered by personnel to maintenance देख लेते, फिर मेंटेनेंस टू पर्सोनल देख लेते, जिसकी परसेंटेज ज्यादा आती उसे पहले बांट देते।
ये अगर एक क्वेश्चन था असाइनमेंट में जिसमें कहता था could you have ranked otherwise in any other way, ये वो, फिर वो वैल्यू वाला मेथड भी होता, पर वो क्यों लाना सर, पाँच नंबर का क्वेश्चन है, परसेंटेज में निपटा दो। फिर वो कहता है जब ये हो जाएगा तो आप रेट पर आर भी निकाल दो और ईच मेन डिपार्टमेंट, मतलब कि प्राइमरी, प्राइमरी डिपार्टमेंट्स को, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स को ये मेन कही जा रहा है, घबराना ना। कहता है जी purchase department, packing and distribution department work for these much hours, और आपके पास assume there are these much days, no holidays, तो मल्टीप्लाई करके आवर्स आ जाएँगे, फिर रेट पर आवर आएगा। पाँच नंबर का है ये भी, सिर्फ मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत लेंथी है, बट स्टिल आपको स्पीड होनी चाहिए, जो सीधी बात है। अगला क्वेश्चन सर, कोविड नाइनटीन के रंग तो इंस्टीट्यूट हर पेपर में लगाने की कोशिश कर रहा है, फाइनल में भी लग रहे हैं और यहाँ भी। अब कहते हैं जी Ox limited has annual demand from a single customer of sixty thousand COVID nineteen vaccine. ध्यान रखना ये आपका कस्टमर है जिससे आपको ये डिमांड है, तो आप सप्लायर हैं। या तो इस वैक्सीन में लगने वाले रॉ मटेरियल की आगे बात होगी, या इसी की अगर बात होती रही तो यहाँ ईओ क्यू कंप्यूट नहीं होगा, मैं पहले बता दूँ, क्योंकि ये तो हम बना रहे हैं। आप पढ़ ही लो तो ज्यादा अच्छा। Customer prefer to order in a lot of fifteen thousand vaccine per order. Production cost of the vaccine आ गई सर, अब तो क्लियर हो गया कि आप ये वैक्सीन बना रहे हो सर, फिर ये तो हमारा एक तरह से एनुअल प्रोडक्शन करना पड़ेगा इतना। Setup cost per production run, ये देखो forty eight hundred setup cost. Class में आपको ईओक्यू पढ़ा के अगर ईबीक्यू का क्वेश्चन करवा लो ना आप तभी कर देते हो, इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी वैसे ही निकाल देते हो जैसे ईओक्यू निकालते हैं ना, पर कॉन्सेप्ट वाइज वो अलग चीज होती है, फॉर्मूला देखने में सेम है, फॉर्मूले की टर्मिनोलॉजी डिफरेंट है। इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी निकालनी थी यहाँ पे, एक पॉइंट और खेल गए यहाँ पे, वो पॉइंट क्या बताता हूँ। सेटअप कॉस्ट है भाई, ये सेटअप, ये ऑर्डरिंग नहीं है, पर ऑर्डरिंग की तरह ही यूज कर लोगे तुम लोग, पर हम लोग ऐसे बेवकूफ़ों वाली प्रेजेंटेशन नहीं करेंगे, प्रॉपर लिखेंगे। पॉइंट क्या खेल गए अगला सुनो, कैरिंग कॉस्ट बारह रुपए पर वैक्सीन पर मंथ दी हुई है सर, अगर प्रोडक्शन एनुअल है तो कैरिंग कॉस्ट भी एनुअल लेंगे, तो ये एक सौ बीस रुपये हो जाएगी। एक बारह रुपये पर वैक्सीन पर मंथ है, सॉरी बारह इंटू बारह, ये वन फोर्टी फोर हो जाएगी। समझ गए सारे। ये देखो इकोनॉमिकल प्रोडक्शन रन पूछा है। अब कई बच्चे यहाँ इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी लिख के सॉल्व कराए होंगे सर, अगर स्ट्रिक्टली चेक हुआ तो नंबर नहीं मिलेगा, क्योंकि this is the batch size which is to be computed यार। अब कहता है आपका एक्स्ट्रा कॉस्ट क्या होगा अगर आप प्रोडक्शन करते हैं फिफ्टीन थाउजेंड वैक्सीन की ना बैच। सर देखो ऑप्टिमल प्रोडक्शन रन के अकॉर्डिंग सेटअप कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट का टोटल मिनिमाइज हो जाता है। अब अगर आप उससे ज़्यादा बनाओगे एक बैच में या उससे कम तो इनका टोटल बढ़ेगा, तो वो सारा बना के बताना होगा कि यहाँ इतना है, इसके अकॉर्डिंग इतना है। पाँच नंबर इसके मिलेंगे। यहाँ पॉइंट ये वाला गलत हो सकता है। दूसरा, अगर आपने प्रोडक्शन रन में economic batch, economic order quantity लिख दिया तो नंबर स्ट्रिक्टली तो काटे जाएँगे।
अगला क्वेश्चन जी बहुत ही ज़्यादा पप्पू क्वेश्चन है, इनडिफरेंस पॉइंट पूछा हुआ है यार, तो दोनों मेथड का ब्रेक इवन भी बहुत किया हुआ सर, तीन तीन मेथड वाला भी सीवीपी में कराया तुम्हें, ये तो तुम पक्का ही कर सकते थे, कोई भी दिक्कत नहीं है। और जो अभी बच्चे देख रहे हैं खास तौर पे एनालिसिस यार उनके लिए जिनकी अटेम्प्ट अभी होनी है यार, ये इस तरह का तो हमें आता है, इस पे कुछ नहीं है, ये नहीं मैं कुछ भी discuss कर रहा। अगला क्वेश्चन सर देखो, कॉस्ट शीट का एक सवाल डलना होता है हमेशा, और इस पे हमने काफ़ी मुश्किल वाले क्वेश्चन भी किए हैं। असाइनमेंट हमारी थोड़ी जैसा मॉड्यूल है वैसी नहीं है, काफ़ी टफ है, बट स्टिल जो ये क्वेश्चन आया है ये पूरे पेपर का बेस्ट क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन में से मैंने आपको बता दिया कि कहाँ कहाँ गलतियाँ हो सकती थी। अब कईयों को एबीसी एनालिसिस ही नहीं आता होता, उन्होंने सिर्फ उसे थ्योरी समझा होता, उनका ए पार्ट भी इधर उधर होएगा। कोविड वैक्सीन वाले क्वेश्चन में आप गड़बड़ कर सकते हैं कॉन्सेप्ट की, इकोनॉमिक बैच साइज वहाँ निकालना है, not the economic order quantity. फिर वो पर मंथ पर वैक्सीन वाला पॉइंट है। कॉस्ट शीट क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, आओ पहले इसकी चर्चा करते हैं। सर देखो ये डाटा दिया हुआ है relating to the manufacturing of standard product during the month of March. Opening RM है, ओपनिंग डब्ल्यूआईपी है, परचेज है, कैरेज है। यहाँ तक बच्चा खुश है, सर ये तो मैं चख दूँगा। डायरेक्ट वेजेस हैं, ठीक है सर ये भी पता है। कॉस्ट ऑफ स्पेशल ड्राइंग्स, जब कॉस्ट शीट का मॉड्यूल करते हैं तो उसके अंदर आप डायरेक्ट एक्सपेंस की लिस्ट में डिजाइनिंग, ड्राइंग, मोल्ड्स बड़ी बातें करते हैं। Hire charges paid for a plant, special plant नहीं लिखा वैसे। रिटर्न ऑफ रॉ मटेरियल, यहाँ तक भी बंदे को पता होता है चल परचेज रिटर्न है नेट करा दूँगा। अब पड़ेगी bouncer sir. Carriage on return, हम्म, हम्म, चर्चा का विषय बना हुआ है ये वाला पॉइंट। बहुत बच्चों के मतलब क्वेरीज आ रही है कि सर इधर क्या करना था। सर देखिए ऐसा है, आप रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड कैसे निकालते हैं sir? Opening stock of raw material, net purchase of raw material, add carriage cost minus closing stock of raw material. अब कैरेज ऑन रिटर्न समझ में तो आ जाता है कि क्या है, कि जैसे आप मैन्युफैक्चरर हैं, मैन्युफैक्चरर हैं, आपने सप्लायर से रॉ मटेरियल मंगवाया, उसमें कुछ खराब माल भेज दिया उसने जो आपको लग रहा है खराब है, आपने कहा जी ये तो हम वापस करेंगे। सप्लायर ने कह दिया कि ठीक है आप वापस करो, पर इसको मेरे तक पहुँचाने का खर्चा आपका है, मैं आपका अकाउंट में एडजस्टमेंट कर दूँगा कि ठीक है मैं आपसे पैसे एडजस्ट कर दूँगा दे, पर ये मेरे तक जो कैरेज पड़ेगी ना वो आपकी है। बहुत चीज़ों में ऐसा लिख भी रखा होता है कि अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो आप इतने दिनों में वापस कर सकते हो, पर इसको डिस्पैच करने का खर्चा आपका होगा। तो ये कैरेज है, it is not the inward carriage, it is the carriage on returns. अब रिटर्न्स आप नेट परचेजेस में तो करोगे, नेट परचेज निकालते हो रिटर्न तो माइनस करोगे, पर इस कैरेज का क्या करोगे? क्या इसे भी रॉ मटेरियल कॉस्ट में ऐड कर लोगे और डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट बढ़ा दोगे, या इसे ओवरहेड ट्रीट करोगे? सर सोचने वाली बात यह है कि whether it's a directory directly attributable खर्चा, क्योंकि हम डायरेक्ट मटेरियल में वही डालते हैं ना कि जो मटेरियल डायरेक्टली प्रोडक्शन के साथ जुड़ा है, कि जैसे 10 लाख रुपए का मटेरियल लगा और हमने हज़ार यूनिट बनाए तो हम डिवाइड करके कहते हैं दिस इज पर यूनिट। पर क्या ये कैरेज ऑन रिटर्न को डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल खर्चा माना जा सकता है कि it is related to the acquisition of material और ये मटेरियल आएगा तो ये होना ही था, तो इसे भी कॉस्ट मानो, प्राइम कॉस्ट मानो? मुश्किल है सर। अब मैं इसमें एग्जैक्ट इसलिए नहीं बोल रहा कि कई बंदे अब पेपर ऊपर भी खत्म हो गए तो बैठे होंगे वीडियो बड़े ध्यान से सुनने, पर मैंने बातों बातों में इशारा कर दिया है कि ये डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल थोड़ा कम लगता है। पर वही पुराना रूल है यार, रिजल्ट रिजल्ट आने हैं, बच्चों का मूड नहीं इधर उधर करना। Expenses for participation in industrial exhibition. Industrial exhibition हुई, वहाँ आप गए, जैसे सी आई आई होता है हमारे चंडीगढ़ में भी सेक्टर 17 में, कोरोना काल से पहले तो बहुत धूमधाम से एग्जीबिशन लगती थी और बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज यहाँ आती थी, मतलब कि वो नॉर्मली डिस्प्ले के लिए होता है, ऑर्डर बुकिंग की जाती है। तो अगर इस तरह की पार्टिसिपेशन में आप गए हैं अपने प्रोडक्ट को लेके तो ऑब्वियस है ये वहाँ से सेल जनरेट होगी, इसीलिए गए हैं, तो इसको तो आपने ठीक कर लिया होगा। Then there is legal charges, salary to office staff, maintenance office building, सारे बेकार point, depreciation of delivery van पता है, वेयर हाउसिंग भी पता है। तो एक तो सर वो कैरेज ऑन रिटर्न ऊपर अटक गया थोड़ा सा, वहाँ प्रॉब्लम आ रही है। फिर उसके बाद इसने बाउंसर भी बढ़िया मारी है, कह रहा है जो स्टोर ओवरहेड्स हैं on material ten percent of the material consumed. अब अगर मटेरियल कंज्यूम्ड हमारा गलत हो गया तो स्टोर ओवरहेड्स आप ही गलत हो जाने, ये भी पॉइंट लग गया सर। ये तो इंस्टीट्यूट की पुरानी आदत है कि जहाँ पॉइंट गलत होना है <clears throat> उसके साथ बेस में लेके खर्चा रखना ही रखना है, ताकि वो भी गलत तो ये भी गलत। फैक्ट्री ओवरहेड कहता है twenty percent of the prime cost. अब कहता है ten percent of the output was rejected and sum of five thousand were realised from the sale of scrap. तो टेन परसेंट आउटपुट आपका रिजेक्ट हो जाता, उससे कुछ स्क्रैप सेल आती। चलो ये नॉर्मल है, ये हम लेस कर लेंगे, पता है। आगे बाउंसर है फिर से। Ten percent of the finished product was found to be defective. Defective were rectified at additional expenditure which is equivalent to twenty percent of proportionate wages. मतलब पूरे पे जितनी वेजेस लगी थी उसमें से टेन परसेंट पे कितनी लगी होंगी वो ढूंढ लो, उधर ट्वेंटी परसेंट कर दो, कॉस्ट ऑफ रेक्टिवेशन आ जाएगी। कॉस्ट ऑफ रेक्टिवेशन निकालनी थी। पर ये सारी बातें पेपर में एकदम बैठे बैठे ध्यान से नहीं आती हैं, ठीक है जी। अब इसमें प्राइसिंग के साथ वो कंफ्यूज ना करना, एक ऐसा क्वेश्चन हम असाइनमेंट में करते हैं जहाँ वो डिफेक्टिव होता है तो उसे थोड़ा अलग रेट पे बेच देंगे, वो चीज़ नहीं है। ये ठीक करवाया, वो कॉस्ट और एक्टिवेशन आपको ढूंढनी है बस। आउटपुट 8000 यूनिट है, you are required to prepare the cost sheet, total output was 8000, ध्यान रखें। Cost sheet for the period, इसमें cost of raw material consumed, prime cost, work cost, then cost of production, cost of sale, ये सब निकालना। तो this could be the question जिसने बच्चों का टाइम काफ़ी लगवाया होगा। और एक वो डिसीजन जो होता है कि भाई ड्रॉप कर दें तो फिर थ्योरी कर लें।
सर हमारे प्लेयर्स तो ज़्यादातर थ्योरी नहीं करते होते जहाँ तक मेरे को पता है, बाकी थ्योरी करवाई जाती है, नोट्स भी हैं, सब कुछ है, बट उन्हें ये पता होता है कि ये 10 नंबर में से अगर एक आधा पॉइंट इधर उधर होता भी है और बाकी का अगर हम बाकी 10 नंबर देखें, 20 नंबर का क्वेश्चन हो, बहुत ही फ्लैट है। या तो आपने थ्योरी बहुत बढ़िया रट्टी हुई है, पक्का आपने रट्टे लगा रखे हैं, बहुत बढ़िया वाली कर रखी है, क्वालिटी उसकी हाई, तो 20 में से आपके 14-15 आ जाएंगे मैक्सिमम, क्योंकि लास्ट वाला थ्योरी है तकरीबन, बाकी देख लेंगे। <laughs> ठीक है, अगर तो आपकी उसकी बहुत तैयारी है तो आप उधर जाएंगे, अदरवाइज आप यही अटेम्प्ट करने वाले हैं। और उसमें जो भी है थोड़ी बहुत गलतियां नो डाउट होंगी, अच्छा क्वेश्चन है वो, ठीक है जी। मैं उसे बहुत स्टार नहीं बना रहा, but still it's a good question. Paper वाले दिन हैंडल करना कई बार मुश्किल हो सकता। सर फिर आया है जी ज्वाइंट प्रोसेसिंग, फर्दर प्रोसेसिंग वाला वो जो क्वेश्चन होता है कि फर्दर प्रोसेस करें या ना करें, ऐसे ही बेच दें। सर बहुत अच्छी तरह बहुत बार किया हुआ, 5 नंबर का क्वेश्चन है, इसमें कुछ बोलना नहीं बनता। फिर आगे क्वेश्चन आया है जी information of newly setup organisation है, ध्यान रखना न्यूली सेटअप। चलो जी शुक्र है उसने एवरेज अपने आप ही करके दे दी, नहीं तो न्यू बिजनेस के केस में लोग एवरेज गलत कर देते होते हैं। नंबर ऑफ एम्प्लॉय रिप्लेस्ड बता रखे हैं, number of employ left discharge बता रखे हैं during the period. Compute the employee turnover rate using the separation and flux method. अब जिस तरह का डाटा यहाँ पे है तो सेपरेशन तो 25 है, रिप्लेसमेंट्स को एडिशन मान के चलना पड़ेगा और क्या होगा। फिर इक्विवेलेंट एम्प्लॉय टर्नओवर रेट भी निकाल दो सर, इक्विवेलेंट गिवन that organ, ये प्यार से पढ़ना स्विंग है बेटा, देखो ये ना ऑफ स्पिन का एक्शन करके सीधी निकल रही है बॉल। अब तुम्हें इक्विवेलेंट एम्प्लॉय टर्नओवर रेट में कहानी पड़ जाती है, वो यार ये तो मार्च का ही डाटा होगा, कोई नहीं, एक महीने का डाटा डिवाइड बाय एक इंटू बारह कर देते हैं, एनुअलाइज करना होता है। पर सर यहाँ देखिए डाटा यहाँ बोला गया था 31 मार्च ईयर एंडेड का, एक महीने का तो यहाँ से भी नहीं लग रहा था क्योंकि ईयर एंडेड वर्ड था। फिर इसने बताया हमने तो काम ही 31 जनवरी को शुरू किया है, तो 31 जनवरी से 31 मार्च तक के तो 2 महीने का डाटा बेटा, एनुअलाइज करना आना चाहिए। ठीक है जी, कर रखा है, मॉड्यूल का टॉपिक है बेटा, कहीं से भी पढ़े आपको ये टॉपिक कर रखा आपने। अगला जी फिर गिफ्ट है और वहाँ कॉस्ट शीट बनानी है, profit as per cost route निकालना है, फिर रिकंसाइल करना है फाइनेंशियल के साथ। फाइनेंशियल बने हुए हैं आप देख सकते हैं, नॉर्मल प्रोडक्शन कैपेसिटी वाले क्वेश्चन हमारे पास पड़े हुए हैं असाइनमेंट में, नोशनल रेंटल पॉइंट भी पड़ा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें थी। एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग से ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, थर्ड क्वेश्चन बहुत बढ़िया, ये 20 में से 20 देगा बहुतों को। वो क्वेश्चन आया जो CA Final में भी बहुत बार आ रखा था, असाइनमेंट में भी हमने उसे रखा हुआ है, हर जगह अवेलेबल है वैसे तो। PQR is engaged in the production of three product. PQR company calculate the activity cost rate on the basis of cost driver capacity. तो भैया ये रही जी कॉस्ट, ये आपके लेबर आवर और ये सब कुछ, ठीक है, इससे ड्राइवर रेट रूट आ जाने हैं। फिर कंजम्पशन ऑफ एक्टिविटी कितनी कितनी हुई है वो भी आ गया। Cost allocated to each product बिल्कुल आसान। फिर cost of unused capacity for each activity, sir वो आप चेक कर सकते हैं कि भाई देखो अब आपके लेबर आवर्स जड़े हैं वो 30,000 थे, अब ये लेबर आवर्स का टोटल थर्टी तो नहीं है, प्रोडक्शन रन 600 है, इनका टोटल भी 600 तो नहीं है। हल्का सा ट्विस्ट तो थोड़ा थोड़ा क्वेश्चनों में किया गया है, इंस्पेक्शन में भी है, क्यों बनाते ये सिर्फ यही हैं, तो एक कैपेसिटी इन्हीं के लिए थी, इनकी प्रोडक्शन में जितनी नहीं यूज़ हुई उतने की भी कॉस्ट निकाल दूँ, जितने इतने यूनिट्स you नहीं यूज़ हुए। अब जैसे एक छोटा सा एग्जांपल ले लो यार, दिस इज प्रोडक्शन रन्स का टोटल, ये क्या बनेगा 440 या तीन पाँच सौ चालीस सर, 540 रन थे 600, तो ये इतने की कॉस्ट थी 600 की, अब उसमें से 60 नहीं लगे, उसकी कॉस्ट निकाल दो। ऐसे इसमें क्या दिक्कत है, कुछ चीज़ें ऑन द स्पॉट भी समझनी होती हैं। फिर सर इसका वो प्यारा वाला पॉइंट आ गया है जहाँ एक नया कस्टमर आता है और वो कहता है इतने यूनिट मंगवाने हैं पर लॉट्स में मंगवाने हैं, तो उसके लिए डिजाइनिंग होती है, designing cost. Potential customer has approach the company for supply of 12,000 unit of new product as to be delivered in the lot of 1500 unit per quarter. कह रहा बेटा मेरे को 12,000 यूनिट चाहिए पर मैं पंद्रह पंद्रह सौ करके मंगवाऊंगा आपसे, 8 क्वार्टर में माल जाएगा। अब इस प्रोडक्ट की होती है डिजाइनिंग कॉस्ट 30,000 रुपये, ये इसकी पर क्वार्टर प्रोडक्शन का डाटा होता है, इतने का मटेरियल लग जाएगा जी, इतने लेबर आवर लग जाएंगे, ये सब हो जाएगा। कहता आप कॉस्ट शीट बनाना डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉस्ट दिखा के तो सेल वैल्यू पर क्वार्टर ले आना। इसमें अब नालायक पार्टियां क्या करती हैं, जो डिजाइनिंग कॉस्ट है तो डायरेक्ट कॉस्ट वो पूरी 30,000 रुपये ही डाल देती है सीधी। ये बिल्कुल गलत हो जाएगा बेटा, क्योंकि क्वार्टरली कॉस्ट शीट बन रही है बेटा। 30,000 रुपये जो डिजाइनिंग कॉस्ट है वो 12,000 यूनिट के ऑर्डर की है, एक क्वार्टर में 1500 यूनिट जा रहे हैं, तो इधर वन बाई एट डलना। ये पॉइंट आपको हम सिखाते होते थे एबीसी में। CA Final में जो क्वेश्चन था वो बहुत लेंथी था जो हमने असाइनमेंट में रखा था, इन्होंने काफी चीजें बीच में से निकाल दिया, इजी कर दिया क्वेश्चन को। तो भाई हो सकता है उसमें भी किसी को गलती होगी हो, तो भाई अगर मैं इस तरह पॉइंट ज़्यादा बताई जा रहा हूँ तो प्लीज़ बुरा ना मानना यार, मैं जरा जिनका पेपर होना उनके एंगल से भी करवा रहा हूँ ना, अभी जिनका होना है <laughs> नवंबर में, ठीक है। अब ज़्यादा डिटेल में बोल दूँ तो फिर ये भी लग जाता है ना कि यार बच्चे यार ओ यार ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया, ठीक है। अब manufacturing unit manufacture product X Y Z which pass three, through three distinct process X Y and Z. Process का क्वेश्चन है, मिसिंग फिगर वाला क्वेश्चन है, काफी इस तरह के क्वेश्चन हमने कर रखे होते हैं, सिंगल मिसिंग मल्टी मिसिंग बहुत कर रखे होते हैं। मटीरियल मटीरियल लेबर लेबर, ओवरहेड इतनी है, 150% करके ऑब्जॉर्व करनी है, आराम से हो जाएगी। 15,000 यूनिट का 2 रुपए वाला मटेरियल यहाँ इंट्रोड्यूस होता है पहले एक्स में, ठीक है। Output of each process is pass to the next and finally 12,000 unit, मतलब कि एंड प्रोसेस का 12,000 यूनिट का आउटपुट है, ये भी पता चल गया बातों बातों में।
No stock of material और W I P was left in any process. अब आपको परसेंटेज ऑफ नॉर्मल वेस्टेज दी हुई है, percentage of wastage to the normal input. अब जैसे पहले वाले में पंद्रह हज़ार आपने डाले, इस पे छः परसेंट नॉर्मली वेस्ट हुआ, तो भाई एक्सपेक्टेड ये छः परसेंट चौदह एक सौ बनेगा यहाँ पे, ठीक है। अब बीच वाले में इन्होंने वेस्टेज की परसेंटेज पे रखा है क्वेश्चन मार्क, फिर अगले वाले में कहा है कि नॉर्मल इनपुट की जड़ी वेस्टेज है वो पाँच परसेंट है, फाइनल आउटपुट क्या बना है वो भी दे रखा है। थोड़ा और ध्यान से देखना है कोई अब नॉर्मल लॉस लूस ना घुमाए गए हों। फाइनल आउटपुट तो बारह हज़ार दिख रहा है, तो एक तो ये परसेंटेज डिग आउट करनी है जो कि हो जाएगी। एक बार क्वेश्चन पूरा पढ़ लीजिए आप। Find out the percentage of wastage in Y given that the output of process Y is transferred to Z at चार रुपए पर यूनिट। लो सर लो, अब तो काफी राज खुल जाएंगे कि भाई Y to Z जो ट्रांसफर हुई थी उसकी कॉस्ट पर यूनिट आ जाती है। अब तो वही मिसिंग फिगर वाला क्वेश्चन बन गया जो इतनी बार किया हुआ। Cost minus scrap of normal divide by expected output is equal to cost per unit चार। यहाँ बैलेंस फिगर में आपको लॉस परसेंटेज पता चल जाएगी और कई खुलासे भी इसमें हो सकते हैं, ठीक है जी। ठीक क्वेश्चन था। अगर आपको आदत नहीं है प्रोसेस में आए जी क्वेश्चन फेस करने की, देन ये भी आपका टाइम बहुत ज़्यादा खा जाएगा, बट इस तरह के क्वेश्चन किए जाते हैं तो आदत होनी चाहिए। सर अगला सवाल आया जी, नया जो स्टडी मटेरियल आया था उसमें इन्होंने इंश्योरेंस वाला टॉपिक एक ऐड कर दिया था रिगार्डिंग दिस सर्विस कॉस्टिंग, वहाँ आया। पाँच नंबर का सवाल आया, वहाँ वर्किंग प्रोफेशनल के लिए कुछ ऐसा पूछा गया है कि आपको पॉलिसी की कॉस्टिंग करनी है, तो अगर आपने वो क्वेश्चन पढ़ रखा है, देख रखा है, तो, तो ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, बस ये ऐड ऐड करके कॉस्ट आ जाएगी, कॉस्ट पर पॉलिसी हो जाएगी। पर जब आपने नहीं पढ़ा है तो ये पाँच नंबर इधर उधर हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। जब आप अपना स्टडी मटेरियल रिवाइज करके नहीं जाते, हमारे चैनल पे पूरा उस स्टडी मटेरियल के अपडेट्स बनाए गए थे कि कहाँ कहाँ उसमें नए क्वेश्चन है, तो वो सारा देखना आपका बनता था। कई बच्चों ने उस पर टाइमली हमें कंटेक्ट भी किया कि भाई ये चीज़ वीडियो प्रोवाइड करें, वो करें, वो सब भी उनको किया गया था। अब पाँच नंबर में यहाँ कॉन्ट्रैक्ट का क्वेश्चन रखा गया है, ठीक ठाक क्वेश्चन है, बट फाइव मार्क्स ओनली, ठीक है। हो सकता है इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। अब सब ऐसे करते करते हम पहुंच गए हैं जी अब फिफ्थ क्वेश्चन पे। एक तरह से जब आप सारा प्रैक्टिकली करने में यकीन रखते हैं तो आपका लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद थ्योरी रहेगी ज़्यादा। Standard output of product DJ is 25 unit per hour in a manufacturing department जहां 100 worker. In a 40 hour week the department produce 960 units, ठीक है। वैसे स्टैंडर्ड आउटपुट 25 यूनिट पर आवर था तो 40 घंटे में कम ही बना ये तो देखने में। Despite 5% of the time paid was lost due to abnormal reason, तो आइडल टाइम वेरिएंस एक्टिव हो चुका है।
Hourly wages actually paid are these, ये वेज रेट आपने पे किया respectively to group A consisting 10 workers, group B consisting 30, group C consisting 30। Standard wage rate per labour are same for all the workers. पर बहुत ध्यान से अगर आप देखेंगे तो वो स्टैंडर्ड वेज रेट यहाँ आपको दिया नहीं हुआ, ये बता दिया कि it is same for all the workers, ऐसा बता दिया है। Labour efficiency variance is 240 favourable, एक वेरिएंस दिया हुआ, यहीं से ही होप जागेगी कि उसकी बैक कैलकुलेशंस की जाएँगी। आगे कहता है टोटल लेबर कॉस्ट वेरिएंस निकालो, टोटल लेबर रेट वेरिएंस निकालो, गैंग और यील्ड। अगर तो आपने स्टैंडर्ड कॉस्टिंग को रट्टे मार के किया हुआ है तो ये क्वेश्चन बस के बाहर है। अगर आपने समझ के किया हुआ है देन नेचुरल है, you can work it out कि भाई आपके पास लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस पड़ा हुआ 240, अब ये जिस तरह लिखा हुआ है ये कंबाइंड ही माना जाएगा, और जो standard wage rate per labour is same for all the workers है, मतलब group A, group B, group C, इसमें जो स्टैंडर्ड वेज रेट है वो अलग-अलग नहीं है, वो सबके लिए सेम है, तो उसको डिग आउट करना बहुत जरूरी है। ठीक है जी, आप एक्चुअल वेज रेट तो देख ही सकते हैं कि उसमें तो डिफरेंसेस हैं, तो थोड़ी बैक कैलकुलेशंस हैं, रिवर्स करना पड़ेगा, टाइम लगेगा इसके अंदर। इसमें भी हो सकता है कि लोग इधर उधर हुए हों। मैं एक जेन्युइन स्टूडेंट दे तरह जिस तरह रिव्यू होता है ना, जो स्टूडेंट का पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो रखता होता हूँ हमेशा। अब सर अगला जो क्वेश्चन है वो आपका बजट कॉस्टिंग का आ जाता है सवाल, फिर से उम्मीद जगाने, और क्वेश्चन बहुत इजी है, बहुत बार इस तरह के क्वेश्चन किए कराए जाते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है। प्रोडक्शन प्रोडक्शन हर कोई निकाल लेगा, सेल भी निकाल लेगा, जो भी है सब हो सकता है भाई। सेल बजट इन रुपी है तो मल्टीप्लाई करती आ जाएगा। प्रोडक्शन में वही formula, sale add closing minus opening. तो this is all regarding practical. अब थ्योरी, अब मान लीजिए एक कॉस्ट शीट ने वहाँ टांग अड़ाई हुई है, एक स्टैंडर्ड कॉस्टिंग ने थोड़ी सी टांग अड़ाई है, पर स्टैंडर्ड वाला निपट जाएगा, जो बच्चे हमारी असाइनमेंट करके गए वो कर जाएँगे आराम से। ठीक है जी। अ, अब अगर मान लीजिए फिर भी ऐसा कोई डिसीजन होता है तो आप एक क्वेश्चन छोड़ देते हैं प्रैक्टिकल पूरा, तो आप थ्योरी में आ जाते हैं। थ्योरी में इन्होंने पूछा जी type of responsibility centre under the following situations, अगर पढ़ रखा है तो डन है। What is margin of safety, what does large, बड़े आसानी से लिख सकता है। देखिए और इसमें आपको चार करने होते हैं, ये पाँच है। Roan premium bonus does not motivate a highly efficient worker, इस पे भी लिखा जा सकता है। फिर बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफर स्कीम जो है सर्विस सेक्टर की, इस पे बताओ। टोल रेट के प्रैक्टिकल कर रखे हैं वो बताओ। वो ये वाइटल एसेंशियल वाला वो जो होता है इन्वेंट्री कंट्रोल सिस्टम डिजायरेबल वाला, ये भी लिखा जा सकता है। मतलब जो आपने थ्योरी पढ़ी है, पर वही बात है ना कि अगर आपकी थ्योरी बहुत ज़्यादा अच्छे से तैयार नहीं है, बहुत ज़्यादा आप उस पर मेहनत करते नहीं है कि आपको प्रैक्टिकल कॉन्फिडेंस है, तो ठीक ठाक ही लिखी जानी है। इसमें से भी 20 में से 10-12 आएँगे एटमोस्ट, तो इतना तो उन प्रैक्टिकल्स को जो आप अटेम्प्ट करो कि स्टैंडर्ड के साथ आपका 10 नंबर में ये पड़ा बजट, ये देखो पूरा 10 नंबर का है।
और रिगार्डिंग that cost sheet वाला question, regarding that cost sheet वाला क्वेश्चन, उसके साथ भी जब हम गए थे तो बाकी क्वेश्चन इजी थे यार, एक बार आ जाते हैं। हाँ दस नंबर के जो उसके साथ भी सवाल पड़े हैं वो इजी हैं। तो बोले टेन प्लस है उसमें, टेन प्लस, इसमें एट मोस्ट टेन ट्वेल्व ही है, और उनमें स्टैंडर्ड में भी मैं फाइट मारूंगा, कॉस्ट शीट में भी फाइट मारूंगा, तो मैं नंबर तो लेके जाऊंगा ही। तो ओवरऑल अगर इन इस चर्चा को एंड करें तो ये कह सकते थे कि अराउंड 80 मार्क्स का पेपर तो चलो सीधा था कि जो आप थोड़ा सा ध्यान रखते हैं कि आंखें खोल के रखने वाला, स्पीड से करने वाला। 20 मार्क्स के पेपर में थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत थी। हाँ जी आपकी असाइनमेंट जिस तरह हमारे में बहुत लोडेड क्वेश्चन है तो ये हम कह रहे हैं, मतलब जिसमें टफनेस है, सारे टॉपिक बहुत ज़्यादा कवर्ड हैं। बाकी जो आप बहुत सिंपल सिंपल चीज़ें करते हो और फिर बहुत बहुत ज़्यादा थ्योरी सुन के याद करते हो, फिर तो आपकी पहले ही अप्रोच है ना कि मेरे से तो प्रैक्टिकल होना ही नहीं है, फिर तो बेटा ये इनमें से कई और औखे लग जाने, मैं सच बता रहा हूँ। फिर ये डाटा मेरा सब पे थोपने के लिए नहीं है, मैं उस बच्चे के लिए कह रहा हूँ कि जिसका चलो प्रैक्टिकल अच्छा कवर्ड है, अच्छे क्वेश्चन उसने कर रखे हैं। ट्वेंटी मार्क्स में ये नहीं कह रहा कि वो तो खत्म हो गए सर, ट्वेंटी में थोड़ी सी स्ट्रगल है, आपके सामने फेयर ओपिनियन देना है सबके लिए जो हो, ऐसे थोड़ा ना कि हाँ ये तो हो ही जाना था, हो ही जाना था, नहीं नहीं। तो कुछ पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं, आगे एफर्ट रहेगी कि भाई यदि सोल्यूशन वीडियो भी लेके आए, फुल फ्लेज डिस्कशन होगी, ठीक है जी। तब तक के लिए बेटा बाय बाय, ओके जी।